Hello and welcome दोस्तों, मैं हूं Viren और आप देख रहे हैं techno viren. तो आगे मैं एक न्यू वीडियो के साथ। तो आज का वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाला है। आज का जो हमारा वीडियो वो snapchat से रिलेटेड होने वाला है। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि आप snapchat पर किसी को टेक्स्ट करते हो तो वो आपका टेक्स्ट सामने वाले बंदे ने seen किया या नहीं किया, या फिर इसको message डिलीवर हुआ है या नहीं हुआ, ये आप कैसे फाइंड कर सकते हैं। लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि snapchat पे पेंडिंग लिखा रहता है, उसका क्या मतलब होता है। अगर आपको पेंडिंग के बारे में जानना है तो आप पिछला वीडियो देख सकते हैं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। लेकिन आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि आप किसी को snapchat पे टेक्स्ट करते हो तो आपका भी message वो seen कर लेता है और इग्नोर करता है, या फिर उसको message डिलीवर हुआ है या नहीं। तो इसी के बारे में आज का वीडियो होने वाला है। तो वीडियो को लास्ट एंड तक देखना, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। क्या करना है, मैंने दो अकाउंट लिए हैं, एक तो मेरा रियल और एक फेक अकाउंट लिया है। तो ये मेरा रियल अकाउंट है, आप देख सकते हैं। तो मैं इस अकाउंट पे अपने फेक अकाउंट से message करता हूँ। यहाँ से मैं message कर देता हूँ हाई का। तो आप देख सकते हैं मैंने उस अकाउंट से जो message किया वो मुझे यहाँ पर message यहाँ पर ये डिलीवर हो चुका है। पहले भी मैंने एक बार किया था। तो अब आप देख सकते हैं message डिलीवर हो गया और मैंने message seen कर लिया। तो अब मैं यहाँ से आपको दिखा देता हूँ कि कैसे पता चलता है। मैं उससे आपको यहाँ पर message करता हूँ। अब इस अकाउंट से उस पर message करते हैं। यहाँ से मैंने हाई सेंड कर दिया। तो अब आप देख सकते हैं चैट के आगे डिलीवर्ड लिखा हुआ आ रहा है। इसका मतलब यह है कि जो मैंने message उस बंदे को भेजा है मेरे फेक अकाउंट पे, वो message उसके पास पहुंच चुका है, उसको message मिल चुका है। और यहाँ से हम आ जाते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर न्यू चैट लिखा आ रहा है, मतलब message मुझे रिसीव हो गया है। तो अब मैं जैसे ही इस चैट को ओपन कर लूँगा, मतलब मैंने ये message seen कर लिया है, पढ़ लिया है। तो अब यहाँ पर हमें कैसे पता चलेगा कि message seen हुआ या नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ओपन लिखा हुआ है आ रहा है। तो अगर आपकी किसी चैट के आगे ऐसे ओपन लिखा हुआ आ रहा है तो इसका मतलब यह है उस सामने वाले बंदे ने message आपका seen कर लिया है और उसने आगे रिप्लाई नहीं किया। और अगर डिलीवर्ड लिखा आ रहा है, नीचे वाली चैट में आप देख सकते हैं डिलीवर्ड लिखा आ रहा है, इसलिए मैंने message सेंड किया है, बंदे ने रिसीव कर लिया है लेकिन उसने seen नहीं किया अभी तक। लेकिन अगर ओपन लिखा हुआ आ जाएगा तो आपका message seen हो चुका है। तो इस तरह से आप पता कर सकते हैं कि आपका message seen हुआ है या नहीं हुआ और डिलीवर हुआ है या नहीं। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.